नीता अमबानी के तरह ही उनके लाड़ेली इशा अमबानी भी फैशन के मामले में कुछ कम नहीं है छोटे भाई की प्रेव वेडिंग क्रूस पार्टी में इशा के ग्लामरेस और क्लासी लुक पर सब विदा हो गए हर एक ब्रेस में इशा अमबानी कमाल दिख रही है चलिए डालते हैं उनके लुक्स पर एक नसर क्रूस पार्टी के लिए इशा अमबानी ने क्रीम कलर की आफशोल्डर लेयर्ड मैक्सी ड्रेस भेनी थी वेंटेज आउट्पिट में हास से कढ़ाई की गई मल्टी लेयर्ड वेटलेस चूल लगी हुई थी लुक को मिनिमल रखते हुए डायमंड स्टडिट कंगन और स्टड एरिंग्स कैरी किये थे मेडिया रिपोर्ट के मताबिक इशामबानी का क्रिश्चिन डायर गाउंड एक रेयर मास्टर पीस है जिसे ब्रुसेल्स में पैशन और लेस म्यूजियम में प्रदर्शित किया गया था ये आउटफिट 1950 के रेयर कलेक्शन से चुनी गई है जिसके किमत 9950 अमेरीकी डॉलर यानी 8,31,451 रुपे की है मस्करेट बॉल में इशा ने रैट कलर का हैवी गाउन पहना था जिस पर गोल्डन एंड पिंक कलर का कड़दाना वर्क किया गया था एक डायमंड कमरबन के साथ अपने आउटफिट को स्टाइल किया था ग्लैम मेक अप और हाफ टाइड हेर स्टाइल उनके लुक में चारचान लगा रहे थे पन्ना एंड डायमंड स्टडेड स्टेट्मेंट एरिंग्स और नेक पीस ने उनके लुक को और भी अट्रेक्टिव बनाया जिस चीज ने सबका ध्यान खीचा वो था इशा के गाउन पर लिखा टेक्स्ट इशा के गाउन पर इशा लव आनन्द के साथ 12 दिसंबर 2018 लिखा था जो उनकी वेडिंग डेट थी इशा का ये गाउन 6 साल पुराना है जिसे खास उनके शादी के लिए डिजाइन किया गया था पिंक एंड ओरेंज कलर के कॉंबिनेशन वाली प्लमिज ड्रेस में इशा प्रिंसस की तरहा दिख रही थी उनका आउटफेटेड रॉबर्टो कैवली के कलेक्शन से लिया गया था उनकी ड्रेस पर यूनिक प्रिंट्स थे सिंपल स्टाइलिंग और खुले बालों में इशा काफी खुबसूरत लग रही थी चंकी एब्स्ट्रेक्ट शेब इयरिंग्स ने उनके लुक में चारचान लगा दिये थे क्रूज बैश में वेलकम लंच के लिए इशा ने एक्वा कलर का टैंक टॉप पहना था जिस पर मारियो प्रिंट था इसकी कीमत 36,800 रुपए है इशा ने अपने टॉप को मैचिंग स्कर्ट के साथ पहना था इशा ने स्वारवस की ब्रैंड के स्टारफिश शेप की जूल्री पहनी थी इन गोल्ड प्लेटेट एरिंग्स में छोटे और मल्टी कलर्ड क्रिस्टल मोती जड़े हुए है वेबसाइट पर एरिंग्स की कीमत महज 12,900 रुपए है इसी ब्रैंड का एक स्टारफिश शेप का मोती जड़ा हुआ पैंडेंट और स्लीक बीड़ेट चैन भी चुना जिसकी कीमत 20,000 रुपए है इशा ने अपने लुक को YSL ब्रैंड के वाइट बॉर्डर और ब्लैक शेड वाले फंकी संग्लासेस के साथ पूरा किया था जिसकी कीमत 29,352 रुपए है कट आउट ड्रेस में भी इशा स्टनिंग लगी ब्लू कलर के स्टेटमेंट एयरिंग्स और रिंग्स को साथ में स्टाइल किया था एक इवेंट के लिए इशा ने जॉर्जस होबे का ड्रेस पहनी थी जिसमें डिजाइनर के डेडी टू वियर स्प्रिंग 24 कलेक्शन से एम्बेलिश्ट टैंक टॉप और फ्रिंज वाली स्कर्ट शामिल थी दो लेयर वाले नेक पीस टाइमंड एयरिंग्स ग्लैम मेकप में वो बेहद स्टनिंग दिख रही थी पार्टी में इशा का बेहद ग्लैमरे संदाज भी देखने को मिला उन्होंने ब्लैक कलर की ड्रेस पहनी थी जिसमें कॉर्सेट ब्लाउस और बारिक डिजाइन वाली मोती स्टेड़ेट पैंसल स्कर्ट शामिल थी जो उनके कर्व्स को उभार रही थी बोल्ड ग्लैम मेकप और पीछे की ओर स्टाइल किये गए बाल उनके लुक में शांदार टच एड़ कर रहे थे अपने एक लुक के लिए इशा ने गिंगम प्रेंट यानी चेक प्रेंट की ड्रेस को गुची के शिमरी कार्डिगन के साथ पेर किया जिसका बैस्ट एरिया कॉरसेट डिसाइन का था वहीं फ्रेंट स्लेट ड्रेस को खुबसूरत बना रही थी इशा अमबानी ने एक ड्रामेटिक गाउन भी चुना था जिसमें फ्रेंट की तरफ 3D फ्लोरल डिटेलिंग और पीछे की तरफ लो बैक कट आउट था उनके गाउन की हैम लाइन काफी फैली हुई थी और रेगुलर प्लीट्स ने इसे रॉयल लुक दिया था इशा ने अपने लुक को हाफ टाइड हेर डू, रूबी एंड क्रिस्टेड एरिंग्स और मेकप के सटल चॉइस के साथ पूरा किया था आपको इशा अमबानी का कौन सा लुकाया पसंद कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं ऐसे ही और वीडियोज के लिए आप नारी के पेज को यूट्यूब पर सब्सक्राइब फेस्बुक पर लाइक और इंस्टा पर फॉलो करना ना भूलें